rahul gandhi को दूल्हे बनने की नसीहत क्यों दी lalu? आखिर lalu ने अपने चुटकीले अंदाज में rahul gandhi को क्यों कहा कि आप शादी करिए, हम लोग बारात चलेंगे? आखिर भरी सभा में lalu ने शादी का मुद्दा और बारात जाने की बात क्यों की? इन सब बातों को समझने के लिए, जानने के लिए आपको पूरी कहानी सुननी पड़ेगी। पूरी कहानी सुनाने से पहले मैं बता दूं, मेरा नाम विश्वजीत कुमार है और आप देख रहे हैं PUBLIC ACTION. मिशन 2024 के लिए पटना में विपक्ष की मीटिंग को लेकर बीजेपी लगातार हमलावर थी और बार-बार सवाल कर रही थी, मोदी के जवाब में पीएम का उम्मीदवार कौन होगा। lalu के राहुल को दूल्हा बनने का बयान इसी का जवाब है। तो दोस्तों, मैं अभी आपको कहानी बताऊंगा आखिर lalu ने rahul gandhi को क्यों कहा कि आप शादी करिए, हम लोग आपकी शादी में बारात चलेंगे। राष्ट्रीय जनता दल आरजेडी के प्रमुख lalu प्रसाद लंबे समय बाद शुक्रवार को किसी राजनीतिक कार्यक्रम में नजर आए और अपने चिर परिचित चुटकीले अंदाज में कांग्रेस नेता rahul gandhi से कहा कि आप शादी करिए, हम लोग बारात चलेंगे। अब किसी को भी लग सकता है कि इतनी अहम राजनीतिक मीटिंग के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में lalu ने rahul gandhi की शादी का मुद्दा क्यों छेड़ा। जवाब सुनिएगा। मिशन 2024 के लिए पटना में विपक्ष की 15 पार्टियों की मीटिंग को लेकर बीजेपी लगातार हमलावर थी और बार-बार सवाल कर रही थी, नरेंद्र मोदी के जवाब में उनकी ओर से प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार कौन होगा। ऐसे में lalu के rahul gandhi को दूल्हा बनने के बयान को इसी से जोड़कर देखा जा रहा है। lalu का पुराना चुटकीला अंदाज, तो सुनिए उन्होंने क्या कहा। किडनी ट्रांसप्लांट के बाद lalu पहली बार कैमरे के सामने आए। पहले उन्होंने rahul gandhi की भारत जोड़ो यात्रा तारीफ की और फिर अडानी मामले को लेकर लोकसभा में उठाए जाने का हवाला देते हुए कहा, आपने लोकसभा में अच्छा काम किया। इसके बाद lalu अपने चुटकीले अंदाज में नजर आए और राहुल की दाढ़ी की ओर इशारा करते हुए कहा, आप घूमने लगे तो दाढ़ी बढ़ा लिए, इससे नीचे मत ले जाइए। bihar ke purb mukhyamantri ने कहा, आप हमारी सलाह नहीं माने, विवाह नहीं किए, अभी समय नहीं बीता है, आप शादी करिए, हम लोग बारात चलेंगे। उन्होंने कहा कि आपकी शादी करवाई, आप शादी कर लीजिए। lalu के इस अंदाज पर वहां मौजूद नेता और अन्य हंसने लगे। इसके जवाब में कांग्रेस नेता rahul gandhi ने कहा, आपने कह दिया तो शादी हो जाएगी। पहले नजर में किसी को लग सकता है कि हंसुए के ब्याह में खुरपी का गीत गा रहे हैं lalu, लेकिन जो लोग उनको और उनकी शैली को जानते हैं वे यह भी जानते हैं कि उनकी हर बात का एक राजनीतिक अर्थ होता है।
फिर lalu yadav के राहुल गांधी को दूल्हा बनने की वकालत के पीछे असली मकसद क्या है? साफ है कि उन्होंने इशारों इशारों में सबको बता दिया कि विपक्ष का गठबंधन कांग्रेस की अगुवाई में ही बनेंगे और दूल्हा यानी प्रधानमंत्री पद के दावेदार राहुल गांधी ही होंगे। ये और बात है कि सबको साथ रखने की मजबूरी में इसकी औपचारिक घोषणा भले ही चुनाव के नतीजे से पहले संभव न हो पाए, लेकिन lalu ने ये बयान क्यों दिया, इसे समझने के लिए बीजेपी और नेता पूर्व केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद के बयान को सुनना पड़ेगा। नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने मीटिंग से पहले रविशंकर प्रसाद ने कहा था, 2024 के लिए नीतीश बाबू बारात सजा तो रहे हैं, लेकिन दूल्हा कौन है? दूल्हा कौन है? पीएम बनने की कुछ की इच्छा अंदर है और कुछ की इच्छा बाहर है। देश आगे निकल गया है, देश एक अस्थायी सरकार चाहता है। दूसरी तरफ बिहार बीजेपी अध्यक्ष सम्राट चौधरी ने विपक्षी एकता को ठग्स ऑफ गठबंधन करार दिया और कहा कि विपक्षी एकता के नाम पर एक दूसरे को टोपी पहनाई जा रही है। उन्होंने कहा कि ये देश को मूर्ख बनाने की तैयारी है, विपक्ष का कोई सिद्धांत नहीं है और सब भ्रष्टाचारी है। उन्होंने यह भी पूछा था कि विपक्षी एकता का चेहरा कौन है, कौन आगे रहेगा, कौन पीछे रहेगा। सारे लोग पीएम बनने का सपना देख रहे हैं। बीजेपी के विधायक जीवेश मिश्रा ने तंज कसते हुए कहा कि बैठक में ये तय कर ले कि विपक्षी एकता के नाम पर जितने दूल्हे पटना आए हैं उनमें से असल दूल्हा कौन होगा। और क्या कहते हैं, बारात में कौन-कौन शामिल होगा ये भी तय कर ले। यहाँ सब अपने अपने रोग से ग्रस्त है। बाकी मेरा नाम विश्वजीत कुमार था और आप देख रहे थे।